आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए भारतिय तेज गेंद बाज जै देव उनादकट को राजस्थान रायल्स ने IPL निलामी के दूसरे दिन रविवार को यहां 11.50 करोड रुपए की मोटी धनराशी में खरीदा जबकि दक्षिन अफरीकी तेज गेंद बाज डेल्स टेन को कोई खरीदार नहीं मिला राजस्थान रॉयल्स को सोच समझ कर खर्चा करने के लिए जाना जाता है लेकिन आज उसने अपना ख़जाना खोला तथा करनाटा के ओफ स्पिनर कृष्ण पाग गौतम को भी 6.02 करोड रुपए में अपनी टीम से जोड़ा उनादकट निलामी में अब तक के सबसे महंगे भारतिय खिलाडी बन गए हैं उनका आधार मूलिय एक दशमलब पांच करोड रुपए थे लेकिन चैन्नाई सुप्रकिंग्स और किंग सिलेवन पंजाब के बीच चली बोली के कारण उनकी कीमत 11.50 करोड रुपए तक पहुँच गई यह अलग बात है कि आखिर में राजस्थान रॉयल्स उने खरीदने में सखल रहा